So hello guys, welcome back to the K S C vlogs, welcome back to the channel. आज हम लोग के पास दो बाइक है, R S B S six और R S B S four, दोनों टू हंड्रेड सी सी की बाइक है। दोनों में पावर कितनी ड्रॉप हुई है, बी एस सिक्स है क्योंकि, तो ये आज हम लोग देखेंगे और बताएंगे आपको दोनों बाइक कैसी हैं। तो ये दोनों बाइक है हमारे पास, ये बी एस सिक्स और ये बी एस फोर, दोनों की ड्रैग करते हैं और आपको बताते हैं बाइक दोनों कैसी है। और एक drag race में आपको ये भी पता चल जाएगा कि कितना ड्रॉप हुआ है पावर बी एस सिक्स में। मुझे नहीं लगता कुछ ज़्यादा ड्रॉप हुआ है, बट थोड़ा तो हुआ होगा। बाकी हमारे साथ है सूरज, चलिए मिलते हैं आपसे सीधे बाइक पे। तो अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि मैंने बताया B S four B S six का यहाँ पे drag race है, ये बी एस सिक्स अपनी, और पावर इसमें ज़्यादा थी। बाकी ये पूरी स्टॉक है, कुछ भी चेंजेस नहीं है, बस इसमें देखिए एग्जॉस्ट नहीं लगा हुआ है, तो हो सकता है थोड़ा सा पिकअप इसको ज़्यादा मिल जाए, देखते हैं। देखिए एग्जॉस्ट गायब है, उसमें एग्जॉस्ट लगे हुए हैं। And one forty five one forty six पे उसका लिमिटर आ रहा है, जो कि इसका नहीं आता है, बट हम इस रेस में पता करेंगे कि कहाँ तक लिमिटर आता है। वैसे ही लिमिटर तक छू नहीं पाती है टॉप एंड के। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि बाइक दोनों में कौन सी ज़्यादा बेटर है और किसकी स्पीड बढ़ी है किसकी कम हुई है, वो तो हमको ड्रैग में ही पता चलेगा। बाकी जो चीज़ चेंजेस थी सूरज की बाइक में, जैसे स्प्रॉकेट चेंज थे जिसकी वजह से टॉप एंड बढ़ गया था, वो स्प्रॉकेट अब नहीं है, अभी स्टॉक स्प्रॉकेट लगे हुए हैं, तो ज़्यादा अंतर नहीं आने वाला टॉप एंड में। चलिए मिलते हैं आपसे सीधे ड्रैग में। ये पता नहीं कहाँ घूम रहे हैं। चलो भैया चलो सुपरमैन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
अरे बी एस फोर निकल गई भाई साहब।
बहुत तेज है इसकी गाड़ी, मैंने चलाई है तो मुझे पता है कैसे पिकअप लेना है। अरे आ गया स्लिप स्ट्रीमिंग करते हुए। अरे मार दिया, लिमिटर मार दिया वन फोर्टी फोर पे
बी एस फोर आगे है भारी वेट पे और मैं पीछे हूँ, देख सकते हो। वो
लिमिटर मार दिया, बराबर है।
दोनों ने बराबरी के साथ,
दोनों ने बराबरी दिखाई, लेकिन पिकअप में ये बहुत तेज़ी से निकली। इनिशियल इसका तगड़ा है और भाई लिमिटर आ गया था इसलिए मैं यहाँ पीछे हो गया
हाँ मैंने देखा इसका भी लिमिटर आ गया था, लेकिन ये पहले एक सौ इक्यावन जाती थी, मतलब अभी ये फास्ट है।
अभी का। हाँ अभी
अगर इसका स्टॉक वाला टायर जो आता है वो लगवा दें तो ये फास्ट है।
हम्म तो लिमिटर नहीं आएगा तब वन फोर्टी फाइव पे।
वन फोर्टी फाइव पे नहीं, वन फिफ्टी वन पे आएगा। फिर कॉन्टिनेंटल लगवा दो एक सौ साठ जाएगी।
अच्छा, तो देख सकते हो आप लोग क्या रीज़न है इसका, मतलब कम ज़्यादा होने पे लिमिटर का।
इसमें जब कॉन्टिनेंटल कॉन्टिगो लगा था एक सौ चौंसठ जाती थी, जैसे एम आर एफ लगा था इसका स्टॉक वाला एक सौ इक्यावन जाती थी।
ओके हम्म
अब इस बार अपोलो लगवाया तो एक सौ पैंतालीस छियालीस जा रही है।
ओके, तो देख लीजिए रीज़न क्या है। और इनिशियल लेकिन इसका तगड़ा मुझे लगा, और मैं मेरे को भी मैं भी थोड़ा इसकी बाइक से यूज हूँ क्योंकि मैंने चलाई है, वो मैं पहली बार चला रहा हूँ, उसका मुझे समझ में नहीं आ रहा इनिशियल, इसलिए मैं पीछे हो जा रहा हूँ।
हाँ,
अभी देखते हैं, देखिए पीछे हो जाऊँगा। <laughs> अभी, अभी देखिए, तो इसका मुझे री, रीज़न नहीं समझ में आ रहा है क्योंकि जब मैं इसका पिकअप लेता हूँ एकदम से पहले डाउन होती है then आगे भागती है, और वो ऐसा क्यों है बाकी तो भैया एक्सपीरियंस वाले ही लोग जाने। बट मुझे इसका इनिशियल इतना अच्छा नहीं लगा जितना मुझे बी एस फोर का अच्छा लगा है, जो मेरा कहना है। तो चलिए देखते हैं अब। अब हम चला रहे हैं बी एस सिक्स और सूरज भाई चला रहे हैं बी एस फोर। अब इन दोनों का राइडर चेंज करके भी देख लेते हैं। मेरा वेट भी ज़्यादा है। अब बहुत लोग बोलते हैं कि आपका वेट ज़्यादा है, बार बार रो मत, वेट ज़्यादा वेट ज़्यादा। भाई वेट ज़्यादा होने का बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है एक ड्रैग रेसिंग पे या हो रेसिंग पे, ठीक है। अगर सेम पावर की बाइक है तो ऑब्वियस सी बात है जिसका वेट ज़्यादा होगा वो पीछे हो जाएगी, क्योंकि उतना वेट पुल करने में भी टाइम लगता है। चलो चलते हैं। देख रहे हैं इसका पिकअप में कुछ दिक्कत है मेरे हिसाब से तो है, मुझे नहीं समझ में आई ये बाइक, मुझे ये बाइक नहीं समझ में आई, बिल्कुल भी नहीं समझ में आई मुझे वाली बाइक।
ये देखो चले आ रहे हैं, देख रहे हैं भाई साहब,
समझो कर रहा है, देख रहे हो मजाक उड़ा रहा है। मुझे इस बाइक पे समझ में ही नहीं आया है कुछ।
जाने दो, कोई फ़ायदा नहीं है मुझे। इस इसका पिकअप नहीं समझ में आ रहा है, इसका जो इनिशियल पावर है ना वो मुझे नहीं समझ में आ रहा है। ये ये मेरे को पुल करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा रही है।
देखा,
देखने की कोई बात ही नहीं है, मुझे इसका कुछ इनिशियल पुल करने में समझ में नहीं आ रहा है, कुछ अलग ही तरीके से पुल कर रही है ये। जब मैं पुल कर रहा हूँ तो थोड़ी देर तेज जा रही है, फिर स्लो हो जा रही है।
मैंने अपनी आर एस के धागे खोल दिए।
तुमने अब तो मैंने भी तो तुम्हारे धागे खोल दिए थे स्टार्टिंग में।
ये मुझे एक महीने तक ये दे दे।
हम्म तो मुझे भी एक महीने तक दे दे, मैं भी भगा दूंगा। अभी इसको समझ में नहीं, इसकी जो इनिशियल है वो समझ में नहीं आ रहा क्या है। जब तुम पुल करते हो एकदम से डाउन हो जाता है स्पीड पहले। तो दिक्कत यहाँ पे बस इतनी है कि मैं इसका जो इनिशियल है ना समझ नहीं पा रहा हूँ, इसके इनिशियल में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। लेकिन आपने जैसे देखा होगा पहले मैंने ये चलाई थी तो इसकी इनिशियल बहुत तेज़ी से निकली। मेरे को आदत है इसकी, इस इस बाइक की, क्योंकि मैंने सूरज की बाइक बहुत बार चला चुका हूँ, तो इसकी मेरे को पता है कि इनिशियल किस तरीके से पंच लेती है, कैसे आगे निकलती है। बस उसमें दिक्कत हो रही है और मेरा वेट भी ज़्यादा है, इसकी वजह से भी शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है उसमें। तो चलिए फिर ये वीडियो मैं यहीं पे बंद करता हूँ और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Till then ride safe, stay safe, helmet हमेशा पहन के राइड करिए और मेरा रमता जोगी जाला चैनल है ना, जाके सब्सक्राइब करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ठीक है, बाय बाय।